इस वीडियो में हम देखेंगे क्वाड्रेटिक क्वेश्चंस का पार्ट टू। पार्ट वन में मैंने आपको बेसिक जानकारी इसके बारे में दे दी थी, सिंपल क्वेश्चंस भी करा दिए थे। इस पार्ट में हम कुछ स्टैंडर्ड लेवल के क्वेश्चंस को डील करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आप सबको पता होगा कि क्वाड्रेटिक क्वेश्चन का पार्ट वन मैं पहले ही दे चुका हूं, तो जिन लोगों ने अभी तक उसे नहीं देखा है वो जाके देख सकते हैं क्वाड्रेटिक क्वेश्चन का पार्ट वन, जिससे उनको बेसिक आइडिया हो जाएगा कि हम यहाँ पे कैसे क्वेश्चंस को परफॉर्म करेंगे। ठीक है, अगर आपने देखा हुआ है तो आपको ये पार्ट बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते होंगे, तो यहाँ पे देखेंगे नंबर आपके काफी बड़े बड़े लिखे हुए हैं और इसी में आपको प्रॉब्लम होती थी, तो इसीलिए मैंने ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए लिए हुए हैं। तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले हमने जो पार्ट वन में सीखा था उसे मैं फिर से यहाँ पे लिख दूं कि अगर हमारे जो साइन होते थे वो प्लस प्लस होते थे तो रूट हमको हमेशा निगेटिव मिलते थे, माइनस और प्लस होते थे तो रूट हमेशा पॉजिटिव मिलते थे, प्लस माइनस होते थे तो एक रूट आपका पॉजिटिव होता था एक निगेटिव। इसी तरह माइनस माइनस के केस में एक प्लस होता था और एक निगेटिव। बस ध्यान रखने वाली बात यहाँ पे क्या थी कि अगर प्लस माइनस और माइनस माइनस का केस होगा तो प्लस माइनस के केस में जो बड़ी वैल्यू वाला रूट होगा उसके साथ निगेटिव का साइन आएगा, और इस, इसी तरह इसमें ठीक उसी का उल्टा इसमें जो छोटी वैल्यू वाला रूट होगा उसके साथ निगेटिव का साइन आएगा। बस इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। इतनी बात आपने ध्यान में रखी तो चलिए आगे चलते हैं। हम कैसे करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, x की वैल्यू अगर निकालनी है तो 99 नाइन इंटू सिक्स, तो 99 नाइन इंटू सिक्स करना है तो हम इसे डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करेंगे और उसके बाद फिर 49 निकालेंगे, हम इसको प्राइम नंबर्स में ब्रेक कर लेंगे। बहुत ही आसान होगा। Three into three into eleven और सिक्स को क्या कर सकते हैं, टू इंटू थ्री। अब आपको कुछ इस तरह इसको अरेंज कर अरेंज करना है कि ये क्या आ जाए, 49 आ जाए। तो 49 ये कैसे आ सकता है, देखिए जब भी आपका केस क्या हो प्लस प्लस का और माइनस प्लस का, तो उसमें जो आपको रूट्स जो आएंगे उनको हमेशा आपको ऐड करके ही आपको बीच वाली वैल्यू को निकालना है। किस केस में, प्लस प्लस और माइनस प्लस के केस में। ठीक इसी तरह अगर प्लस माइनस और माइनस माइनस का केस है तो आपको हमेशा उसको सब्ट्रैक्ट करके ही निकालना होगा बीच वाली वैल्यू को। इस वाले केस के लिए अगर आपने ऐड कर दिया तो गलत हो जाएगा, इस वाले केस के लिए अगर आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया तो वैल्यू गलत आएगी। ठीक है, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, आपके लिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। तो हम कैसे इसे ऐड करके ला सकते हैं, देखिए थ्री इंटू थ्री करेंगे नाइन, नाइन इंटू थ्री करेंगे ट्वेंटी सेवन और इलेवन इंटू टू करेंगे तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी टू। आपको पता है बस इतने ही नंबर को आपको अरेंज करना है और फोर्टी नाइन आ जाएगा, तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें। तो कितने आ गए आपके रूट्स, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी टू। एक काम और बाकी है क्या, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से डिवाइड करना है, तो हम डिवाइड कर लेते हैं। ये सिक्स हो गया और ये भी क्या हो गया सिक्स। कट करें तो नाइन से टाइम कट जाएगा, टू टाइम्स कट जाएगा, ये टू से कटेगा इलेवन टाइम्स और थ्री टाइम्स। कितना आ जाएगा, x की वैल्यू आ गई आपकी नाइन बाई टू और इलेवन बाई थ्री, और दोनों पॉजिटिव होंगी क्योंकि केस क्या है, माइनस और प्लस का। इसी तरह हम y की वैल्यू निकाल सकते हैं। Y के लिए देखिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पे 14 है और यहाँ पे क्या है, 5 है, तो 14 इंटू फाइव कितना होता है, 70। अब 70 को हम कैसे अरेंज करें कि 17 आ जाए, तो देखिए प्लस प्लस का केस है तो रूट्स को हमको ऐड ही करना होगा। तो कैसे हम कर सकते हैं इसे, अगर मैं इसे लिख दूं 10 इंटू सेवन तो क्या हो जाएगा, 70 हो जाएगा, और 10 और 7 को ऐड करेंगे तो कितना मिल जाएगा, 17। तो हमारे रूट्स हमको मिल जाते हैं यही 10 और 7, यही हमारे रियल रूट्स होंगे। तो हम क्या करेंगे, अभी एक काम बाकी है क्या, 5 से डिवाइड करना। हम दोनों तरफ क्या कर लें, 5 से डिवाइड कर लें। और एक काम और क्या रह गया है कि अगर प्लस प्लस का केस है तो दोनों रूट्स हमारे कैसे होंगे, माइनस में। तो नेगेटिव साइन लगा लेते हैं, काटेंगे 2 टाइम्स कट जाएगा और इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं। तो y की वैल्यू क्या मिल गई, माइनस टू और comma minus seven by five. अब आपका क्या बचा है, कंपैरिजन, x और y को आपको कंपेयर करना है। अब यहीं पे ज्यादातर लोगों के साथ गड़बड़ी क्या हो जाती है कि वो x की पहली वैल्यू को y की पहली वैल्यू से कंपेयर करते हैं और x की दूसरी वैल्यू को y की दूसरी वैल्यू से कंपेयर करते हैं और ऐसे ही आंसर निकालते हैं, जो कि गलत मेथड है। आपको x की एक वैल्यू उठानी है और उसको y की दोनों वैल्यूज के साथ कंपेयर करना है बारी बारी से। इसी तरह फिर x की दूसरी वैल्यू उठानी है और फिर y की दोनों वैल्यू से कंपेयर करना है बारी बारी, और सारे रिलेशनशिप आपको यहाँ पे लिखते जाना है। तो चलिए हम देख लेते हैं हम इसे कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, nine by two, nine by two एक पॉजिटिव नंबर है और यहाँ पे y की जो पहली वैल्यू है क्या है, निगेटिव नंबर, तो किसी भी हाल में y बड़ा नहीं हो सकता, x ही क्या होगा, बड़ा होगा। इसी तरह हम अगर नाइन बाई टू को माइनस सेवन बाई फाइव से कंपेयर करें तो भी क्या होगा, x ही बड़ा होगा, ये पॉजिटिव है और ये निगेटिव है। दूसरे केस में अगर बात करें तो इलेवन बाई थ्री को अगर हम कंपेयर करेंगे माइनस टू के साथ तो यहाँ पे eleven by three positive value है, ये बड़ा होगा, और दूसरे केस में भी ये इलेवन बाई थ्री ही बड़ा होगा क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू है। तो आपको साइन यहाँ पे देखने हैं, अगर आपका कोई भी रिलेशनशिप बनेगा तो ये जो साइन आपको मिले हैं ये सारे एक ही तरफ मुंह किए हुए होंगे, ठीक है। अगर ये एक्स की तरफ ओपन हो रहे हैं तो सारे के सारे एक्स की तरफ ओपन होंगे, वाई की तरफ ओपन हो रहे हैं तो वाई की तरफ ओपन होंगे। बस इक्वल वाले केस में आपको झंझट नहीं मोल लेनी है, ये कैसे भी होगा आपका काम चल जाएगा और वैसे ही आपके रिलेशनशिप को स्टेब्लिश करेगा। मतलब क्या कि अगर सारे एक्स की तरफ खुले हुए हैं तीन साइन और एक इक्वल का है, मतलब कौन सी रिलेशनशिप हो जाएगी, ग्रेटर देन इक्वल टू। बस ऐसे ही आपको देखना है। यहाँ पे आप देखिए कौन सी रिलेशनशिप होगी, x is greater than y, बस ये आपको मिल गया, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। ये आपको शायद समझ में आया होगा। दूसरा देखते हैं इस क्वेश्चन को और हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए एक कॉमन सेंस अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपको ये पूरा काम करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, कुछ भी नहीं करना, कोई कैलकुलेशन नहीं, कोई कंपैरिजन नहीं, नथिंग, कुछ भी नहीं करना। बस आपको देखना क्या है कि अगर आपके दो इक्वेशंस दिए हुए हैं उसमें से एक क्या है माइनस और प्लस वाला और एक क्या है प्लस और प्लस वाला, तो आपको पता है माइनस प्लस वाले के जो रूट्स आएंगे वो कुछ भी होंगे लेकिन होंगे तो वो पॉजिटिव में दोनों, और प्लस प्लस वाले के रूट कुछ भी होंगे, होंगे कैसे, माइनस माइनस में। तो आप देखिए हर कंडीशन में जो माइनस और प्लस के रूट्स होंगे जो पॉजिटिव हैं वो बड़े ही होंगे। तो बस ये देखिएगा कि माइनस और प्लस वाला किसके साथ लगा है, एक्स के साथ है वाई के साथ, वही वैल्यू आपको बड़ी हो जाएगी। और ये सारा झंझट कुछ भी करने की जरूरत नहीं, x is greater than y केवल आप देख के ही टिक लगा सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर एग्जाम में ऐसे आता है तो आप इजीली ऐसे कर सकते हैं, नहीं आता है तो पूरा मेथड तो आपको पता ही है। ये भी बहुत ही फास्ट मेथड है, इसमें कोई भी कैलकुलेशन करने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। हम्म, अब देखिए इस तरह के क्वेश्चंस भी काफी पूछे जाते हैं और काफी कंफ्यूजिंग होते हैं। इसमें कंफ्यूजन प्लस और माइनस की होती है ज्यादा, और कुछ होता नहीं है। देखिए इसको कैसे परफॉर्म करेंगे हम। अगर यहाँ पे लिखा होगा x square equal to five twenty nine, एक तो पहली बात यहाँ पे ये पक्की होगी कि यहाँ पे जो भी आपको दिए जाएंगे क्यूब रूट या स्क्वायर रूट या स्क्वायर या क्यूब जो भी दिए जाएंगे वो आपके परफेक्ट नंबर्स के लिए ही होंगे, तो इतना तो आप निश्चिंत रहिए। दूसरा देखिए क्या होगा कि यहाँ पे अगर ये स्क्वायर लगा है तो x की वैल्यू, बहुत सारे लोग इसे क्या समझते हैं, ये 529 23 का स्क्वायर होता है, तो इसकी x की वैल्यू क्या ला देंगे 23, जबकि ये गलत होगा। x की वैल्यू क्या होगी प्लस माइनस 23, ये ध्यान में रखिएगा, x की वैल्यू क्या होगी प्लस माइनस 23। पूछिए ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि x स्क्वायर बराबर क्या होगा 23 का स्क्वायर, 23 का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा 529। तो 529 सिर्फ 23 का स्क्वायर ही नहीं हो सकता है, अगर हम माइनस ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर करें तब पर भी हमको क्या वैल्यू मिलेगी 529 ही वैल्यू मिलेगी। तो हम ये डिसाइड नहीं कर सकते कि यहाँ पे प्लस वाला है या माइनस वाला, इसलिए हम जब भी आपका स्क्वायर हो किसी भी अल्फाबेट के ऊपर और वैल्यू आपके सामने लिखी हो तो आप प्लस माइनस के साथ ही उसे लिखेंगे। बस इतनी सी बात आप नोट कर लीजिए, ठीक है। दूसरी तरफ अगर y के लिए देखिए तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए वन बाई टू का मतलब क्या है स्क्वायर रूट, कि y equal under root five twenty nine. अब देखिए यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी, यहाँ पे केवल प्लस ट्वेंटी थ्री वैल्यू आएगी। पूछिए ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि कभी भी अंडर रूट के अंदर अगर माइनस संख्या है तो हम उसका स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हैं या अंडर रूट हम कभी भी निकाल नहीं सकते हैं माइनस नंबर का। माइनस नंबर्स को हम आई से दिखाते हैं, वो क्या होते हैं आपके इमेजिनरी नंबर्स होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स जिनको हम बोलते हैं, वो सारे नंबर्स होते हैं, तो हम उनका स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हैं। तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी प्लस में 23। बस इतना ही काम आपको करना है। यहाँ पे बस थोड़ी सी समझ आपको लगानी है प्लस माइनस की। अब कंपेयर कर लीजिए, देख लीजिए एक्स की एक वैल्यू क्या है प्लस ट्वेंटी थ्री, एक वैल्यू क्या है माइनस ट्वेंटी थ्री, वाई की एक वैल्यू क्या है प्लस में 23। देखिए वाई के साथ नेगेटिव साइन तो है नहीं, इसका मतलब क्या होगा 23 तो सेम ही है, तो मतलब y तो बराबर होगा ही, साथ साथ में एक केस में बड़ा भी होगा जब x की वैल्यू माइनस ट्वेंटी थ्री होगी। तो इसका आंसर क्या होगा x is less than और इक्वल टू वाई। बस ये आपको देखना था, ज्यादा समय नहीं लगेगा, ज्यादा से ज्यादा 10 या 15 सेकंड लगेगा आपको ये निकालने में। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
ये देखिए, ये क्वेश्चन भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। वैल्यूज जब आपके सामने बड़ी बड़ी होती हैं तो ज्यादातर लोगों के पसीने छूट जाते हैं देख के, जबकि ऐसा कुछ होता नहीं है। बस आप ये देख लीजिए, अगर ऐसे कहीं क्यूब में लिखा हुआ है और साथ में आप उसका स्क्वायर है तो इतना तो आपको कंफर्म हो गया होगा कि ये आपके परफेक्ट नंबर के स्क्वायर हैं। और क्यूब रूट कैसे हम दो सेकंड में निकाल सकते हैं, मैंने आपको बताया है वीडियो में, स्पीड मैथ की वीडियो में आपको बताया हुआ है। नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में चले जाएंगे, वहां पर आपको वीडियो मिल जाएगी स्पीड मैथ के नाम से। तो आप क्या करेंगे, इसे यहाँ पे थ्री डिजिट के बाद आप ऐसे स्लैश करेंगे। देखिए यहाँ पे लास्ट में क्या रहा है सिक्स, मतलब हमारा लास्ट डिजिट क्या होगा सिक्स। और सेवनटीन किसके क्यूब के बीच में आता है, टू और थ्री के क्यूब के बीच में आता है। हम छोटी वैल्यू लेते हैं तो क्या आ गया ट्वेंटी सिक्स, मतलब यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ गई ट्वेंटी सिक्स। अब यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा प्लस और माइनस के केस में, क्योंकि यहाँ पे पावर क्या है तीन है। तीन अगर पावर होगी तो वैल्यू जो जिस साइन के साथ होगी वही वो रिफ्लेक्ट करेगा। माइनस के साथ होगा तो माइनस, प्लस के साथ होगा तो प्लस। तो इस केस में आप हमेशा प्लस ही लगाएंगे, मतलब जब भी आपके जो पावर्स हैं वो ऑड में होंगे तो जो भी आपका फाइनल रिजल्ट आ रहा है माइनस और प्लस के साथ वही आपका फाइनल रिजल्ट होगा। तो और दूसरा देखिए वाई स्क्वायर बराबर क्या लिखा हुआ है सिक्स सेवन सिक्स। अब ये बताइए किसका स्क्वायर होता है, ये स्क्वायर होता है ट्वेंटी सिक्स का, ये स्क्वायर होता है। लेकिन यहाँ पे y की पावर क्या लगी, देखिए टू लगी है। Y की पावर टू का मतलब क्या होगा, यहाँ पे प्लस माइनस ट्वेंटी सिक्स आंसर आएगा। इतना तो अब आपको पता चल गया होगा। अब आप कंपेयर कर लीजिए x की वैल्यू क्या है, प्लस में ट्वेंटी सिक्स है और y की वैल्यू क्या है, प्लस माइनस ट्वेंटी सिक्स है। तो x कभी निगेटिव है ही नहीं, मतलब क्या होगा x एक तो बड़ा होगा y से, दूसरा ट्वेंटी सिक्स प्लस वाला बराबर होगा तो x बराबर भी होगा, तो x is greater than or equal to y, ये रिलेशनशिप आपकी सही होगी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन आपको देख के थोड़ा ऑड तो जरूर लगेगा, लेकिन इसे सॉल्व करना बहुत ज्यादा टफ नहीं है। देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम पहले इक्वेशन के लिए क्या करेंगे, हम इसे सिंप्लीफाई करके पहले लिख लेंगे सही तरीके से। तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या है माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स, ये दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव एक्स। और यहाँ पे फिफ्टी है, ये दूसरी तरफ आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो फोर माइनस होके क्या आ जाएगा माइनस फोर्टी सिक्स इक्वल्स जीरो। ये आपको मिल गया। अब देख लीजिए साइन यहाँ पे क्या है, प्लस और माइनस के हैं, तो आपका एक रूट तो पॉजिटिव होगा और एक रूट आपका कैसा होगा, निगेटिव होगा। निगेटिव कौन सा होगा, जो बड़ी वैल्यू होगी। तो कैसे हम करेंगे, 46 इंटू में वन करेंगे, 46 इंटू में वन और इसमें से 46 में से वन माइनस कर देंगे तो क्या मिल जाएगा आपको 45। तो आपको पता चल गया क्या, एक रूट तो आपका क्या होगा, एक रूट आपका होगा 46 और एक रूट होगा आपका वन। अब बताइए माइनस का साइन किसके साथ आएगा, जो कि बड़ी वैल्यू है। बड़ी वैल्यू कौन सा है, 46, माइनस इसके साथ और प्लस यहाँ पे आपने लगा दिया। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है तो डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, आपको एक्स की वैल्यू मिल गई माइनस फोर्टी सिक्स और कॉमा प्लस वन।
चलिए हम y के लिए देख लें, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, 24 है और एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो 24 ही आ जाएगा। उसके बाद जब हम इसे ब्रेक करना चाहें तो ब्रेक कर सकते हैं कैसे, देखिए यहाँ पे ब्रेक करेंगे तो हम अगर इस तरह कर देंगे छह गुणे चार तो आ जाएगा चौबीस और छह और चार को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा दस। ये आपका गलत तरीका हो जाएगा। हमको पता है जब भी माइनस माइनस का केस होगा तो हमारे रूट्स कभी भी प्लस करके नहीं आएंगे, हमेशा माइनस करके आने चाहिए, डिफरेंस आना चाहिए। तो इसमें हम क्या लेंगे, बारह गुणे दो, बारह गुणे दो करेंगे तो क्या आएगा चौबीस, और बारह में से दो माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा दस। प्लस और माइनस की टेंशन नहीं लेनी है, बस रूट्स आप देख लीजिए क्या आ गए बारह और दो। और माइनस माइनस का केस है तो रूट किसके साथ माइनस लगेगा, तो जो आपकी छोटी वैल्यू, छोटी वैल्यू कौन सी है यहाँ पे माइनस, तो माइनस टू लगा दिया, वन का डिवीजन तो मैटर करेगा नहीं। तो ये आपका क्या आ गया y के लिए वैल्यू। ये करने में ज्यादा से ज्यादा आपको लगेंगे पंद्रह सेकेंड, और उसके बाद आप कंपैरिजन करना स्टार्ट कर दीजिए। कंपैरिजन कैसे करेंगे, देखिए ये क्या है माइनस में फोर्टी सिक्स और ये क्या है y plus में है, तो इतना तो आपको पता चल गया y की वैल्यू क्या हो गई, बड़ी हो गई। फिर माइनस फोर्टी सिक्स को टू से आप कंपेयर करेंगे तो फिर से y की वैल्यू क्या हो गई, बड़ी हो गई। तो यहाँ पे वन है, वन को जब हम y के साथ कंपेयर करेंगे ट्वेल्व की वैल्यू से तो आपको पता चल जाएगा y की वैल्यू क्या होगी, बड़ी होगी। फिर हम वन को जब माइनस टू के साथ कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे आपको x की वैल्यू बड़ी मिल जाएगी, ये प्लस वन लिखा है, ये माइनस में वैल्यू है, तो क्या हो गया समीकरण देखिए बन गया आपका। तो ये क्या हुआ देखिए आपका इक्वेशंस के जो रिलेशनशिप है आपके सारे आ गए। तो यहाँ पे देखिए अगर रिलेशनशिप स्टेब्लिश होनी है तो सबके मुंह एक ही तरफ ओपन होने चाहिए। तो यहाँ पे तीन तो आपका मैच कर रहा है लेकिन एक आपका मैच नहीं कर रहा है। तो जैसे ही आपका मिसमैच होगा आपको बन, क्या कंडीशन मिलेगी, सीएनडी की कैन not be determined की, ठीक है, मतलब आपका ई वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। बस इतना आपको चेक करना होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। चलिए देखते हैं अगली प्रॉब्लम क्या है। अब यहाँ पे देखिए दोनों जगह पे हमारे साइन क्या है, प्लस प्लस हैं। तो एक बार आप चेक जरूर कर लीजिएगा कि दूसरा जो इक्वेशन लिखा हुआ है उसमें साइन माइनस प्लस तो नहीं है। अगर माइनस प्लस होंगे तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो नीचे देखिए यहाँ पे नीचे साइन आपको प्लस प्लस मिल जा रहे हैं, मतलब आपको पूरा लगाना पड़ेगा अपना मेथड। तो हम क्या करेंगे, x के लिए अगर मैं वैल्यू फाइंड करूंगा तो x के लिए वैल्यू क्या हो जाएगी, 63 इंटू में टू कितना होगा, हम इसे मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, इसे हम ब्रेक करेंगे three into three into seven into two. अब हमको क्या करना है, जब आप देख रहे हैं यहाँ पे प्लस प्लस का साइन है तो जो हमारे रूट्स होंगे वो ऐड होके ही देंगे इस बीच वाली वैल्यू को। तो कौन कौन से वैलिड रूट हो सकते हैं जिनको ऐड करने पे ये 23 मिल जाए। तो यहाँ पे देख लीजिए आप क्या कर सकते हैं, सेवन इंटू टू करेंगे तो कितना मिलेगा फोर्टीन, थ्री इंटू थ्री करेंगे तो क्या मिलेगा नाइन, और फोर्टीन और नाइन को अगर आप ऐड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा 23। तो आपको रूट कौन कौन से मिल गए, फोर्टीन कॉमा नाइन। साथ में अगर यहाँ पे प्लस प्लस का साइन है तो जो भी रूट मिलेंगे आपको माइनस के मिलेंगे, तो माइनस माइनस अटैच कर लीजिए। और एक काम क्या रह गया कि आपको टू से डिवाइड करना है। टू से डिवाइड कर लीजिए, इसे भी इसे भी, ये कट गया सेवन टाइम्स में, क्या वैल्यू मिल गई, माइनस सेवन और नाइन बाई टू, ये भी माइनस में ही है। ठीक है, तो ये हमको x के लिए वैल्यू मिल गई। इसी तरह हम y के लिए निकाल लें। Y के लिए क्या हो सकता है, देखिए ट्वेंटी वन इंटू में फोर है, तो क्या करेंगे हम इसे भी ब्रेक कर लें, three into seven into two into two. अब हमको ऐड करके क्या लाना है, नाइनटीन, तो इन्हीं में से हमको एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो देख लीजिए थ्री इंटू टू करेंगे क्या आएगा सिक्स, सिक्स इंटू टू करेंगे क्या आएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व और सेवन को आप ऐड करेंगे क्या आ जाएगा नाइनटीन। तो बस आपको पता चल गया आपको रूट कौन कौन से हैं, ट्वेल्व और सेवन। ठीक है, ट्वेल्व और सेवन आपके रूट हैं और इसके साथ क्या लगा रहेगा साथ में माइनस। आखिरी काम क्या है, चार से आपको डिवाइड करना है, तो चार से आप डिवाइड कर दीजिए इसे, इसे भी चार से और इसे भी चार से, ये इसे थ्री टाइम्स में कट कर देगा। तो यहाँ पे वैल्यू क्या मिल गई, minus three comma minus seven by four, ये आपको वैल्यू मिल गई। अब आखिरी काम आपका क्या बचा हुआ है, कंपैरिजन का। तो कंपैरिजन का काम आप कर लीजिए, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। माइनस सेवन को आप थ्री से कंपेयर करिए तो कौन सा वैल्यू बड़ी होगी, तो यहाँ पे आपको देख के पता चल गया ये छोटी वैल्यू है इसलिए क्या होगा बड़ा, तो मतलब y ग्रेटर होगा x से। फिर आपको माइनस सेवन को माइनस सेवन बाई फोर से कंपेयर करना है, तो जाहिर सी बात है माइनस सेवन बाई फोर है, इसका मतलब क्या होगा कि ये सेवन से तो छोटा ही होगा, लेकिन अगर मैं एग्जैक्ट वैल्यू की बात करूं माइनस सेवन बाई फोर कितना होगा, तो ये होगा वन पॉइंट सेवन फाइव और माइनस में तो वन पॉइंट सेवन फाइव बड़ा होगा या माइनस सेवन बड़ा होगा, तो जाहिर सी बात है वन पॉइंट सेवन फाइव आपका बड़ा होगा। इसी तरह आपको माइनस नाइन बाई टू से कंपेयर करना है थ्री को, तो अगर माइनस नाइन बाई टू की बात करूं तो ये आ जाएगा minus four point five, minus four point five आ गया। तो देखिए इन दोनों में कौन सी वैल्यू बड़ी है, तो इन दोनों को जब आप देखेंगे तो इसमें देख रहे हैं कौन सी वैल्यू आपकी बड़ी मिल रही है, आपको वैल्यू बड़ी मिलेगी फिर से y वाली, क्योंकि छोटा है माइनस में है। फिर आप माइनस फोर पॉइंट फाइव को माइनस वन पॉइंट सेवन फाइव से कंपेयर करेंगे तो फिर से आपको y वाली वैल्यू ही बड़ी मिल गई। अब देखिए यहाँ पे जितने भी आपके रिलेशनशिप आए सब में जो गेट है वो केवल y की तरफ ही ओपन है आपका, सारे जितने भी रिलेशन आए हैं उसमें। तो इसका मतलब क्या होगा, इनके बीच में कौन सी रिलेशनशिप होगी, x is less than y या y is greater than x। I hope आपको ये समझ में आया होगा। ये कंपैरिजन करना ही आपके लिए मेन मैटर करता है। अगर आप इसे सही से कर लेंगे तो आपको एक नंबर पाने से कोई भी रोक नहीं पाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं इसे हम कैसे करेंगे। आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है। अब देखने में केवल कठिन लगता है, करना इसे बहुत ही आसान होता है। यही मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप पहले ही मत घबराइए। देखिए कैसे करेंगे इसे। अगर मैं यहाँ पे पहला इक्वेशन लिख लूं थ्री अपॉन में under root x plus four upon में Under root x equals under root x. अब यहाँ पे आपको छोटा सा काम क्या करना है कि आप दोनों तरफ अंडर रूट एक्स का क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए। दोनों तरफ अंडर रूट एक्स का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो अंडर रूट लिखा हुआ है ये जब मल्टीप्लाई होगा इधर तो इस वाली नीचे वाली वैल्यू से कट जाएगा, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे केवल ऊपर वाली वैल्यूज ही बचेंगी। तो अगर आपको इतनी चीजें समझ में आ जाती हैं केवल इसे देख कर ही, तो सीधे आपको एक लास्ट स्टेप ही क्या लिखना होगा, x इक्वल टू सेवन, और कुछ लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी अगर आप इतना तेज नहीं सोच पाते हैं तो इसको कुछ इस तरह से करेंगे, मैं उन लोगों के लिए कर देता हूं जो इसे नहीं समझ पा रहे हैं। थ्री अपॉन में अंडर रूट एक्स और ये अंडर रूट एक्स का मल्टीप्लाई ऊपर हो गया, plus under root x plus sorry into four into under root x, और यहाँ पे अंडर रूट एक्स और अंडर रूट एक्स का मल्टीप्लाई होके क्या जाएगा, एक्स। तो ये देखिए अंडर रूट एक्स और ये अंडर रूट एक्स यहाँ से कट गया, यहाँ से भी कट गया। अब एक्स की वैल्यू क्या बच गई, चार और तीन कितना आ गया, सात। तो ये आपका सात आ जाएगा। तो आप चाहे एक नजर में इसे पहचान लीजिए, चाहे निकाल लीजिए, डेराइव कर लीजिए, बस इतना ध्यान में रखिएगा कि ये टफ नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं y के लिए बात करूं तो y के लिए भी यही काम कुछ कर लेते हैं हम। यहाँ पे क्या लिखा है, y क्यूब माइनस सेवन और इसकी पावर क्या है, सेवन बाई टू, अपॉन में क्या है, y की वैल्यू को मैं कुछ इस तरह लिख देता हूं कि अंडर रूट हटा के यहाँ पे मैं लगा देता हूं y की power one by two equals zero. अब करना क्या है, इस वाली वैल्यू को इसके साथ मल्टीप्लाई करिए। देखिए y y base same है तो पावर्स क्या होंगी, ऐड हो जाएंगी। तो y की पावर क्या हो जाएगा, three plus one by two, और यहाँ पे क्या बच जाएगा, सेवन, और इसकी power seven by two equals zero. अब आप करिए क्या कि ये जो ये पूरी वैल्यू है इसको आप दूसरी तरफ ट्रांसफर कर लीजिए। जब ट्रांसफर करेंगे तो प्लस में हो जाएगा, और यहाँ पे देखिए क्या होगा, टू इंटू थ्री कितना, six plus one seven, y की power seven by two equals seven की power seven by two, powers आपकी सेम हुई तो y बराबर क्या आ गया, सेवन, y बराबर भी क्या आ गया, सेवन, x बराबर भी क्या आया था, सेवन। कौन सी कंडीशन आपकी सही हो गई, x इक्वल y। चलिए देख लेते हैं इस सवाल को भी, इसे भी ठीक उसी तरह करना है। यहाँ पे जब देखिए आपका क्या है, माइनस और प्लस है, तो नीचे देख लीजिए कहीं प्लस प्लस तो नहीं आया, प्लस प्लस आया होगा तो डायरेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे माइनस और प्लस ही है। तो हम क्या करेंगे, एक्स के लिए सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्या हो जाएगा, फोर्टी फाइव इंटू में फोर, इसे हम प्राइम फैक्टर्स में कैसे लिख सकते हैं, three into three into five और फोर को टू इंटू टू, ठीक है। इतना तो आसान है। अब आपको पता है माइनस और प्लस का केस है तो हमेशा रूट्स आपके ऐड होके ये वैल्यू देंगे बीच वाली। तो कौन कौन से रूट आपके मिल सकते हैं यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करूं कैसे ला सकता हूं, five into two ten, ten into two twenty, और थ्री इंटू थ्री क्या हो जाएगा नाइन, ट्वेंटी और नाइन, और माइनस प्लस है तो दोनों रूट क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे। एक काम बाकी है, फोर से डिवाइड कर लेते हैं, फोर से डिवाइड कर लिया।
कट गया फाइव टाइम्स में, तो x के लिए जो वैल्यू मिल गई वो क्या मिली, five comma nine by four. ये क्या मिल गई, x के लिए वैल्यू आपको मिल गई। ठीक इसी तरह y के लिए हम वैल्यू निकाल लेते हैं। Y के लिए क्या होगा, ट्वेंटी एट इंटू में थ्री, तो ट्वेंटी एट को हम कैसे लिख सकते हैं, two into two into seven और थ्री को थ्री। हमको नाइनटीन लाना है तो कैसे ला सकते हैं, two into two four, four into three twelve, twelve और सेवन को ऐड करना है तो ट्वेल्व और सेवन आ गए हमारे, क्या रूट्स आ गए, दोनों पॉजिटिव होंगे। अब थ्री से आप डिवाइड कर दीजिए, यहां से थ्री से डिवाइड कर दीजिए, फोर टाइम्स कट गया तो कितने आ गए आपके value, four comma seven by three. ये आपको क्या मिल गया, y के लिए रूट मिल गया। बस कंपेयर करना बाकी है, कंपेयर करिए, देखिए कैसे कंपेयर करेंगे। फाइव और फोर को आप कंपेयर जब करेंगे तो आपको कौन सी वैल्यू बड़ी मिलेगी, फाइव वैल्यू बड़ी मिलेगी, मतलब x बड़ा मिलेगा। फाइव और सेवन बाई थ्री को कंपेयर करिए, सेवन बाई थ्री का मतलब क्या हुआ, ये आपका मिल जाएगा कुछ टू पॉइंट थ्री थ्री, तो टू पॉइंट थ्री बड़ा होगा या फाइव बड़ा होगा, तो फाइव बड़ा होगा, एक्स बड़ा होगा। नाइन बाई फोर को हम जब फोर से कंपेयर करेंगे तो जाहिर सी बात है नाइन बाई फोर है, ये मतलब क्या होगा, ये आपको देगा two point two five, okay two point two five. तो टू पॉइंट टू फाइव बड़ा होगा या फोर बड़ा होगा, तो जाहिर सी बात है आपका फोर आपकी वैल्यू बड़ी होगी। तो फोर आपकी वैल्यू जैसे ही बड़ी हुई, मतलब y वाली आपकी वैल्यू बड़ी हुई, तो आपको अब आगे कंपेयर करने की जरूरत ही नहीं है। क्यों, एक दो तो x की तरफ आपके ओपन हुए हैं मुंह, लेकिन एक आपका जो इसका समझ लीजिए गेट है, ये किसकी तरफ ओपन है, y की तरफ ओपन है। मतलब जैसे अपोजिट आपको मिल गए सिंबल्स, आपको यहीं पे रोक देना है, आपका कौन सा केस बन जाएगा, C N D can not be determined. आगे चेक करने की जरूरत नहीं, कहीं भी आपको जैसे उल्टे मिले बस उसको कैन नॉट बी डिटरमाइंड आपको कर देना है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं एक लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए क्या है, शायद ये क्वेश्चन मैंने एफबी ग्रुप से लिया हुआ है, ठीक से याद नहीं है। अब यहाँ भी देखिए वैसे ही करना है आपको, ये माइनस माइनस है तो माइनस माइनस है और नीचे क्या है, प्लस माइनस है। एक इसका एक पहला मतलब आप अभी तक समझ गए होंगे कि जो भी रूट्स आएंगे आपके, मतलब जो बीच वाली वैल्यू आएगी वो क्या होगी, माइनस करके ही आनी चाहिए। तो यहाँ पे आप क्या करिए, सेवन और टू, सेवन और टू को करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टीन आएगा, और सेवन में से टू माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस में फाइव। ठीक है, तो हमको दो रूट्स ये मिल गए क्या, seven comma two, seven comma two आपको दो रूट्स मिल गए। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। आपको क्या करना है, एक आखिरी काम क्या करना है, टू से आपको डिवाइड कर देना है। लेकिन यहाँ पे एक चीज आप भूल गए क्या करना, कि यहाँ पे माइनस है और यहाँ पे माइनस है, मतलब रूट्स आपके क्या होंगे, एक प्लस में होगा एक नेगेटिव में होगा, और माइनस माइनस के केस में नेगेटिव कौन सा होता है, छोटा वाला नंबर। तो सात और दो में देखना है कौन सा छोटा नंबर है, दो वाला, तो इसके साथ नेगेटिव साइन लगा देना है। कट करिए, क्या आ जाएगा, माइनस वन, और ये तो वैसे ही रहेगा, तो x की क्या वैल्यू मिल गई, सेवन बाई टू और माइनस वन, ये आपको क्या मिला, x की वैल्यू मिल गई।
इतना समझ में आया आपको? चलिए देखते हैं y के लिए क्या हो सकता है। यहाँ भी देखिए प्लस माइनस का केस है, तो प्लस माइनस के लिए आपको जो वैल्यूज मिलेंगी वो क्या होंगी, एक पॉजिटिव एक निगेटिव। लेकिन किस वैल्यू के साथ आपका निगेटिव साइन आएगा, जो भी वैल्यू आपकी बड़ी होगी। तो पहले हम रूट से डिसाइड कर लेते हैं। सिक्स इंटू वन करेंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स। सिक्स में से एक हम क्या करेंगे, सिक्स को इस तरह हमको अरेंज करना है कि यहाँ पे क्या आ जाए वन। तो हम जानते हैं थ्री इंटू टू कर दें और थ्री में से टू घटा दें तो क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो, तो ध्यान रखिएगा प्लस माइनस का केस है तो आपको घटा के ही लाना है, सब्ट्रैक्ट करके ही लाना है। तो आपको दो रूट्स मिल गए क्या, थ्री कॉमा टू, और इसमें से किसके साथ आपका निगेटिव साइन लगेगा, थ्री के साथ लगेगा। एक आखिरी काम क्या रहेगा, सिक्स से डिवाइड करना। डिवाइड कर दिया, ये कितने बार कट गया, दो बार, ये कितनी बार कट गया, तीन बार। तो कितने आ गए values, minus one by two comma one by three. ये आपकी वाई की वैल्यूज आ गई। आखिरी काम क्या बचा है, कंपेयर करना। सेवन बाई टू यहाँ पे मैं लिख देता हूं एक्स और ये वाई। सेवन बाई टू को जब आप one minus one by two से कंपेयर करेंगे तो पॉजिटिव वैल्यू है तो जाहिर सी बात होगी ये बड़ा होगा। सेवन बाई टू को आप वन बाई थ्री से कंपेयर करिए तो इसका मतलब क्या हो गया, सेवन बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं, three point five, three point five हो गया ये, ठीक है। और वन बाई थ्री क्या हो सकता है, जीरो पॉइंट थ्री थ्री। तो बताइए कौन सी वैल्यू बड़ी होगी, तो जाहिर सी बात है एक्स वाली वैल्यू बड़ी होगी। यहाँ पे देखिए क्या है, माइनस वन है और ये क्या है, minus one by two. Minus one by two कौन सी बड़ी वैल्यू बड़ी होगी आपकी, ध्यान से अगर देखिए तो माइनस वन है और ये क्या है, जीरो पॉइंट फाइव, तो आपकी वाई वाली वैल्यू बड़ी होगी। फिर से देखिए आपको अपोजिट साइन मिला, यहीं रुक जाना है, क्या हो जाएगा आपका आंसर, सी एन डी। बस इसी तरह आपको चेक करना है और कंपेयर करते चले जाना है। कितना भी बड़ा क्वेश्चन होगा, कितना भी बड़ा डिवीजन होगा, उसे आप क्या करेंगे, प्राइम फैक्टर्स में तोड़ लेंगे। आखिरी बात आपको क्या ध्यान रखनी है कि अगर प्लस प्लस और माइनस प्लस का केस होगा तो आपको जो रूट्स आएंगे, जो बीच वाली वैल्यू को देंगे वो ऐड करके आएंगे। माइनस माइनस या प्लस माइनस का केस होगा तो जो भी आएंगे आपके सब्ट्रैक्ट करके आपको वैल्यू देंगे। इतनी बात आप ध्यान रखिए, सारे क्वेश्चंस आपके हो जाएंगे, एक भी नहीं फंसने वाला है। ओके, तो इस वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। पसंद आया हो तो आप लाइक और कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मैं आपको इसी तरह की वीडियोस देता रहूंगा जो आपकी एग्जामिनेशन प्रिपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।